तुझको।
Hello friends, welcome back my YouTube channel. Friends, अगर आप लोग भी इस तरह का प्यारा सा love status अपने किसी समवन स्पेशल के लिए अपने मोबाइल से क्रिएट करना चाहते हैं दोस्तों, इसके लिए आपको बस ये video पूरा लास्ट तक देखना होगा। और दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो प्लीज रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं डेली इसी तरह के वीडियोस लाता रहता हूँ। और दोस्तों बेल आइकन पर क्लिक करके इसको ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लें, क्योंकि जैसे मैं video अपलोड करूँ आपको तुरंत का तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। अब दोस्तों आप लोगों को बता दूँ, इस video को मैंने kinemaster ऐप में एडिट किया हुआ है। दोस्तों अगर आपके पास kinemaster ऐप नहीं है, इसको डायरेक्टली आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर दोस्तों इसको आप मेरे teligram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। teligram चैनल का लिंक आपको इसी video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं एक सिंपली प्लस का आइकन आ रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना। दोस्तों जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे बहुत सारे रेशियोज आपके सामने आ जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सिक्सटीन रेशियो नाइन वाले रेशियो को सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों जैसे इस रेशियो को आप सिलेक्ट करेंगे आपके सामने आपकी पूरी की पूरी गैलरी ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी कुछ पिक्स जिसका भी आप स्टेटस बना रहे हो, सिंपली आपको उसकी कुछ पिक्स को सिलेक्ट कर लेना है। लगभग आप छह से सात पिक्स सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना और video के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली अपनी पिक पर क्लिक करना है। जो आपकी पहली पिक है उस पर क्लिक करना है, सीजर यानी कि कैंची के बगल वाली बटन पर क्लिक करना है, इक्वल वाले साइन पर क्लिक करना है और दोनों उंगलियों से पिक को जूम करके कुछ इस तरह से सेट कर दीजिएगा। सेट करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। इसी तरह दोस्तों आपको अपनी बाकी पिक पर सेम काम करना है, सिंपली पिक पर क्लिक करना है, सीजर यानी कि कैंची के बगल वाली बटन पर क्लिक करना है, इक्वल वाले साइन पर जाना है और दोनों उंगलियों से पिक को जूम करके अच्छे से फुल स्क्रीन पर सेट कर देना है। तो चलिए दोस्तों इस काम को मैं जल्दी से कर लेता हूं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने सारी पिक को अच्छे से एडजस्ट कर दिया। अब दोस्तों सिंपली आपको क्या करना है, आपको video के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। video के स्टार्टिंग पॉइंट पर आने के बाद दोस्तों ये देख सकते हो दो पिक के बीच में जो प्लस का आइकन आ रहा है, सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ट्रांजैक्शन इफेक्ट लाना है बुक वॉर्म का। अगर आपके kinemaster में यहाँ पर ना आ रहा हो, सिंपली दोस्तों इन ऑप्शन को स्क्रॉल कीजिएगा, गेट मोर वाले ऑप्शन पर जाइए और इस बुक वॉर्म वाले जो ट्रांजेक्शन इफेक्ट है इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको बुक वॉर्म में जाना है और first number transaction effect select कर लेना है और इसकी टाइमिंग को आपको दो सेकंड कर देना है। इसके बाद दोस्तों सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। इसी तरह दोस्तों जितने भी प्लस के आइकन है सिंपली आपको क्लिक करना है, प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। प्लस के आइकन पर क्लिक करने के बाद बुक वॉर्म ट्रांजैक्शन इफेक्ट में जाना है और दोस्तों सीरियल से आपको one two three four five six इस तरह से लेते जाना है। जैसे पहले बार में मैंने वन सेलेक्ट किया था, अब दोस्तों यहाँ पर मैं टू नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ इसकी भी टाइमिंग दो सेकंड कर देता हूँ। तो चलिए दोस्तों इस काम को भी मैं जल्दी से कर लेता हूँ।
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जितने भी प्लस के आइकन आ रहे थे सब पर मैंने ट्रांजैक्शन इफेक्ट लगा लिया है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इस video को सिंपली दोस्तों यहाँ से आपको एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के लिए दोस्तों सिंपली आपको शेयर वाली बटन पर क्लिक करना है। शेयर वाली बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक्सपोर्ट वाली बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों विद इन वन मिनट ये video एक्सपोर्ट होकर आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं video एक्सपोर्ट हो चुका है। सिंपली दोस्तों यहाँ से हमको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब क्या करना है, हमको इस video के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। स्टार्टिंग पॉइंट पर आने के बाद दोस्तों आपको लेयर पर जाना है। लेयर पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इफेक्ट वाले ऑप्शन पर चले जाना है, बेसिक इफेक्ट पर जाना है और आपको यहाँ पर गैसियन ब्लर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों सिंपली आपको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। डन वाली बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस जो ये ब्लर इफेक्ट है इसको आपको फुल स्क्रीन कर लेना है। फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों इसको आपको अपने पूरे स्टेटस के बराबर कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाना है और इसकी जो स्ट्रेंथ है इसको आपको थ्री या फोर कर देनी है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको फोर कर दिया। फोर करने के बाद दोस्तों सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर, कर दीजिएगा और video के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ, आ जाइएगा। अब दोस्तों आप लोग एक चीज बता दूं, इस video में जितना भी एक्सटर्नल मटेरियल यूज करूंगा उसको आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर दोस्तों उसको आप मेरे teligram चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों teligram चैनल का लिंक आपको इसी video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों सिंपली आप टेम्पलेट्स डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको लेयर पर जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और सिंपली दोस्तों इस ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट्स को आप यहाँ पर लेकर आ जाएंगे। दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह से आएगी। अब दोस्तों आपको सीजर यानी कि कैंची के बगल वाली बटन पर क्लिक करना और इसको फुल स्क्रीन कर देना है। फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों आपको एक स्टेप बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों इन ऑप्शन को स्क्रॉल करना है, सिंपली ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर जाना और यहाँ पर दोस्तों आपको स्क्रीन वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। स्क्रीन वाले ऑप्शन पर टैप करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, जो video अभी आपने एक्सपोर्ट किया था उस video को यहाँ पर आपको लेकर आना है। दोस्तों इसके लिए आपको लेयर पर जाना होगा, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना होगा और सिंपली दोस्तों इस video को जो अभी आपने एक्सपोर्ट किया था उस video को यहाँ पर आप लेकर आ जाएंगे। दोस्तों देख सकते हैं video कुछ इस तरह से आएगा। अब जो दोस्तों ये रेक्टेंगल सा बन के आ रहा है, यहाँ पर आपको इस video को अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। दोस्तों देख सकते हैं जिस तरह से यहाँ पर मैं अच्छे से इसको एडजस्ट कर रहा हूँ। एडजस्ट करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं जितना भी इसका एक्सेस पार्ट यानी कि साइड से निकल रहा होगा उसको आप क्रॉप भी कर सकते हैं। तो अगर निकल रहा हो तो आपको घबराना नहीं है। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं ये अच्छे से सेट हो चुका है। सेट होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ थ्री लाइन पर जाना है और सेंड टू बैकवर्ड कर देना है। सेंड टू बैकवर्ड करने के बाद दोस्तों आपको चीज़ देख लेनी है कि कहीं पर भी कोई ये जो रेक्टेंगल से एक्सेस तो नहीं निकल रहा है। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं हल्का हल्का निकल रहा है। तो दोस्तों इसको क्रॉप करने के लिए हमको सिंपली इसकी लेयर पर क्लिक करना होगा, इन ऑप्शन को स्क्रॉल करना होगा, क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पर जाना होगा और सिंपली दोस्तों इस तरह से हमको इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लेना होगा। क्रॉप करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन पर क्लिक कर देना होगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, लगभग आपका स्टेटस बनकर तैयार हो चुका है। अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पर दो पिक यूज करनी होगी, जिसके लिए भी आप स्टेटस बना रहे हो सिंपली आप उसकी पिक यूज कर सकते हैं, चाहे तो आप अपनी पिक यूज कर सकते हैं, ये डिपेंड आपके ऊपर। चलिए दोस्तों यहाँ पर दो पिक लेकर मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से आपको एडजस्ट करनी है। दोस्तों इसके लिए आपको लेयर पर जाना होगा, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना होगा और सिंपली दोस्तों एक पिक को आपको यहाँ पर लेकर आ जाना होगा। दोस्तों देख सकते हैं जैसे ये पिक मैं यहाँ पर लाया हूँ।
अब यहाँ पर ये छोटा सा बॉक्स आ रहा है, इसको हमको यहाँ पर एडजस्ट करना है। एडजस्ट करने के लिए इसको दोस्तों इस तरह से हम छोटा कर लेंगे, ठीक है। छोटा करने के बाद दोस्तों इसको हम यहाँ पर लाएंगे और थोड़ा सा इस बिल्कुल टर्न करके बिल्कुल इसी में सेट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से मैंने सेट कर दिया। अब हमको इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लेना होगा। क्रॉप करने के लिए इन ऑप्शन को स्क्रॉल कीजिएगा, क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पर जाइए और इस तरह से दोस्तों देख सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पर ये क्रॉप कर लिया है। यहाँ पर क्रॉप करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, थोड़ा सा इधर से भी क्रॉप कर दीजिएगा। क्रॉप करने के बाद दोस्तों आपको इस पिक को पूरा स्टेटस के बराबर कर देना। करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन पर क्लिक करना और video के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अभी दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये पिक अच्छे से यहाँ पर एडजस्ट नहीं हुई। अब दो-, दोस्तों देख सकते हैं अब ये सेट हो गई है। सेट करने के बाद आपको थ्री डॉट पर जाना है और सेंड टू बैकवर्ड कर देना है। सेंड टू बैकवर्ड करने के बाद सिंपली दोस्तों आपको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप लोग नीचे देख सकते हैं कि स्क्वायर बनकर आ रहा है। यहाँ पर आप चाहें अपनी पिक या फिर जिसके लिए आप स्टेटस बना रहे हो उसकी भी पिक लगा सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको लेयर पर जाना होगा, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना होगा और सिंपली दोस्तों उसकी एक पिक यहाँ पर लेकर आप आ जाएंगे। पिक लाने के बाद दोस्तों वही काम आपको करना है, इस तरह से पिक को छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इसी यहाँ पर सेट करना है, थोड़ा सा बिल्कुल इसी के बराबर आपको कर लेना है। करने के बाद दोस्तों आप इस तरह से छोटा कर लीजिएगा। छोटा करने के बाद इसको यहाँ पर अच्छे से सेट कर दीजिएगा। सेट करने के बाद दोस्तों आपको थ्री डॉट पे जाना है और सेंड टू बैकवर्ड कर देना है। सेंड टू बैकवर्ड करने के बाद दोस्तों इसको आपको अपने पूरे स्टेटस के बराबर कर लेना है। करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाले बटन पर क्लिक करना है और video के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ब्लैक स्क्रीन template और लेकर आनी होगी। दोस्तों इसके लिए आपको लेयर पर जाना होगा, मीडिया पर जाना होगा और दोस्तों इस टेम्पलेट्स को भी आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे teligram चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। teligram चैनल का लिंक आपको इसी video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली दोस्तों इस ये ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट्स को आप यहाँ पर लेकर आ जाएंगे। यहाँ पर लाने के बाद दोस्तों आपको सीजर के बगल में चले जाना है। सीजर के बगल में जाने के बाद इसको फुल स्क्रीन कर देना है। फुल स्क्रीन करने के बाद एक स्टेप बैक आना है, इन ऑप्शन को स्क्रॉल करना है, सिंपली ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर जाना है और इस बार दोस्तों आपको यहाँ पर लाइटन वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये स्टेटस बनकर आपका तैयार हो चुका है। इसको एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली दोस्तों आपको शेयर वाली बटन पर क्लिक करना होगा और एक्सपोर्ट वाली बटन पर क्लिक कर देना होगा। दोस्तों विद इन वन मिनट ये video एक्सपोर्ट होकर आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से बहुत ही सिंपल तरीके से एक प्यारा सा love status बना सकते हैं। दोस्तों आज की video में इतना ही। हमारा video आपको कैसा लगा comment करके हमको बताइए। अगर दोस्तों video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के पास शेयर कीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलता हूं कल एक नए video के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, एक नई ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।